यहाँ पे ना एक प्रॉब्लम मैंने और देखी है कि जैसे कॉलेजेस होते हैं हमारे tier one tier two tier three अब जो टायर थ्री में आते हैं वहाँ तो प्लेसमेंट होती ही नहीं है, या फिर कुछ कुछ कॉलेज में होती है, फिर आपको कहाँ डिपेंडेंट रहना होता है ऑफ कैंपस। अब मैं एक सिनेरियो क्रिएट करता हूँ, सर टायर थ्री कॉलेज में हूँ, कॉलेज में प्लेसमेंट भी नहीं है, मैं सी एस का भी नहीं हूँ, मेरा इंटरेस्ट भी सी एस में है, हर जगह से लगी पड़ी है, अब क्या करूँ? ऐसी वाली सिचुएशंस भी आती हैं, ठीक है। बट ये ओके सो हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। वेडनेसडे आता है, मैं भी एक्साइटेड रहता हूँ वेडनेसडे स्पेशल को लेके और ट्राई करता हूँ कि हम कुछ ऐसे टॉपिक्स के बारे में बात करें, जितनी ज़्यादा हो सके नॉलेज को स्प्रेड करें, ताकि कोई गलतियाँ, कुछ मिस्टेक जो हो जाती हैं वो ना हो और आप सही तरीके से आगे प्रोसीड कर पाओ अपने फ्यूचर को लेके और सही डिसीज़न ले पाओ। ऐसा ना हो कि कुछ पता ना हो, उसके बेस पे बाद में आपको रियलाइज़ हो कि यार शायद मुझे पता होता तो मैं कुछ अच्छा कर लेता। तभी आजकल मैं ऐसी वीडियोस बनाता हूँ ताकि किसी ना किसी को बेनिफिट ज़रूर मिले, ये मेरा Thought process रहता है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसकी मुझे ऐसा लगता है सबको ही नीड है, जो computer science से बिलोंग नहीं करते। मेरे पास ना मेरे काफ़ी क्लोज फ्रेंड भी हैं जिनके मैसेज मेरे पास आते हैं कि सर बी कॉम कर रहा हूँ, क्या मैं आईटी फील्ड में आ सकता हूँ? सर बी बी ए कर रहा हूँ, क्या मैं आईटी फील्ड में आ सकता हूँ? क्या मैं कोई लैंग्वेज सीख के अच्छी जॉब ले सकता हूँ? क्या बी टेक सी एस लिखा होगा डिग्री में तभी मैं इंटरव्यू के लिए एलिजिबल होऊंगा? ऐसे कुछ क्वेश्चंस मेरे पास बहुत ज़्यादा आते हैं। फिर मैंने कहा चलो इसको एक वेडनेसडे स्पेशल में ही कन्वर्ट करते हैं और एक वीडियो बनाते हैं इस पर। सो, मैं उम्मीद करूँगा गाइस कि इस वीडियो के एंड तक आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे अच्छे से, और मैं कुछ ऐसी बातें करने वाला हूँ जो अगर आप कर लेते हो, अगर आप सी एस स्टूडेंट नहीं हो तब भी आपको फ़ायदा मिलेगा और आप एक कंपनी में बैठ सकते हो, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो क्या करना है आपको अच्छे से पता ही है गाइज, आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, क्योंकि जो मुझे Motivation, क्योंकि मेरे लिए Motivation यही है, मैं जो वीडियोस बनाता हूँ अगर आप लाइक करोगे तो मेरे को और ज़्यादा Motivation मिलेगी, तो मैं ऐसी वीडियोस और बनाऊंगा, ठीक है। और अगर आप नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और वीडियोस के लिए अलॉन्ग विद बेल आइकन। तो बात करते हैं, देखिए कॉलेज में क्या होता है कि सी एस की एक ब्रांच होती है, मैकेनिकल हो गई, अलग-अलग ब्रांचेज होती हैं, ठीक है। अब उस दौरान क्या होता है कि एक ऐसा स्टूडेंट है, उसको लगता है कि मुझे सी एस में जाना चाहिए था बट मार्क्स नहीं थे, जिसकी वजह से वो सी एस में नहीं जा पाता, ठीक है। मार्क्स भी रीज़न होते हैं और समाओ आप या फिर बी बी ए कर रहे हो, बी कॉम कर रहे हो, आप उस टाइम कोर्स ऑप्ट कर लेते हो, बाद में रियलाइज़ होता है कि यार मुझे शायद कंप्यूटर फील्ड में जाना चाहिए था, मैं कुछ अच्छा कर सकता हूँ उसमें। जब मैं अपने दोस्तों को देखता हूँ वो करते हैं तो मुझे लगता है कि मेरा इंटरेस्ट वहाँ बन सकता था या बन सकता है। तो उस केस में आपको घबराने की बात नहीं है, आप कर सकते हो। कहीं कहीं जगह कुछ कुछ कंपनीज में ऐसा होता है कि उनको लिखा ही चाहिए कि ये बच्चा बीटेक computer science का ही है, बट ऐसा नहीं है।
ये खाली कुछ कंपनीज में है, बट यार कुछ वाले को हटाते हैं, हम पूरा अंटायर बात करते हैं, तो हर कंपनी में ऐसा नहीं होता है कि खाली उनको लिखा हुआ चाहिए कि बीटेक सी एस है या फिर एम सी ए है, ठीक है, ऐसा नहीं है। अगर आपके पास कोई और भी, अगर आपने ग्रेजुएशन किसी और चीज़ में की है या फिर अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किसी और फील्ड में किया, आपने एम बी ए किया है, बट अगर आपका इंटरेस्ट एक्चुअल में था तो आपने पहले से ही कुछ ना कुछ स्टार्टिंग भी कर दिया होगा, राइट। अगर आप फॉर एग्जांपल आप अगर आप कंप्यूटर फील्ड में आना चाहते हो, ठीक है, अब ये नहीं कि एमबीए के बाद तुम डिसाइड कर रहे हो, अब एक एज भी फैक्टर होता है, अब तुम हो गए पच्चीस साल के, चौबीस साल के, अब तुम सोच रहे हो कि मुझे आईटी में आना है। I am not saying it's not possible, it is possible, but at the same time क्या फैमिली, क्या तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अब क्या है, वो सब हर किसी का अलग अलग मैटर होता है कि यार अब मुझे जॉब कर लेनी चाहिए, नहीं मैं अभी एक, एक साल और रुक जाता हूँ फिर जॉब कर लूँगा, वो सब चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो अगर जितने भी लोग मुझे अभी सुन पा रहे हैं, अगर तुम्हारी फील्ड सी एस नहीं है तो ऐसे कौन से सब्जेक्ट हैं जो तुम्हारी टिप्स पे होने चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि वो सब्जेक्ट तुम्हें पूरा पता हो, ऐसा नहीं है, कोई भी तुमसे पूरा नहीं पूछेगा, बट ये है कि आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। मैं एग्जाम्पल देता हूँ, ऑपरेटिंग सिस्टम। देखो ऑपरेटिंग सिस्टम मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि पूछ लेता है आपसे जो भी इंटरव्यूअर होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, ठीक है, टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, आप किसी कंपनी में जाओगे, आप लिनक्स यूज़ कर रहे हो वहाँ पे, अगर आप लिनक्स यूज़ कर रहे हो वहाँ पे, आपको पता ही नहीं है कि ऑपरेटिंग सिस्टम ये क्या है एक्चुअली में, तो आप फंस जाओगे, राइट। तो टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, प्रोसेस क्या होता है, थ्रेड क्या होता है, टास्क क्या होता है, प्रोसेस शेड्यूलिंग क्या होती है, ये सारे कॉन्सेप्ट वहाँ पे आप पढ़ोगे। बट सर ये समझ नहीं आता कि कौन से टॉपिक्स मुझे उठाने हैं, बुक तो इतनी मोटी है तो सारे थोड़ी टॉपिक पढ़ूंगा, अगर सारे टॉपिक पढ़ूंगा तो टाइम बहुत ज़्यादा चला जाएगा, फिर क्या फ़ायदा। सी एस वाला तो बच्चा ऑलरेडी कर रहा है, मेरे पास तो और भी सब्जेक्ट्स हैं मेरे, मैं कैसे करूं, बिल्कुल सही बात है। सो गाइज ऐसे केस में यूट्यूब आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, लोगों ने डेडिकेटेड वीडियोस बना रखे हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम में आप इतना पार्ट कर लो इतना सफिशिएंट है, या फिर आप जी एफ जी पे जा सकते हो, गीक्स फॉर गीक पे जा सकते हो, जितने भी कॉलेज वाले स्टूडेंट हैं आई थिंक सभी लोग इसका नाम जानते हैं। इन्होंने क्या कर रखा है कि ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर पूरा आपको एक आर्काइव मिलेगा जिसमें सब कुछ सारे नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं। अगर आप खाली उतने ही तीस पैंतीस क्वेश्चन भी कर लेते हो एक इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, तब भी काफ़ी है। आपको पता होना चाहिए कि प्रोसेस होता क्या है, टास्क क्या होता है, ठीक है, स्टेटमेंट्स क्या होती हैं, कैसे सीपीयू नंबर ऑफ प्रोसेस को एग्जीक्यूट करता है। ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ गाइज, ये खाली आप टेक्निकल कितना साउंड हो, आपको कितने जो ये टर्म्स हैं, प्रोसेस हो गया, थ्रेड हो गया, इनका मीनिंग क्या है, अगर आपको पता है तो ये आपको हेल्प करता है बस। अगला जो सब्जेक्ट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, D B M S, database management system. कैसे दो टेबल के बीच में ज्वाइन किया जाता है, प्राइमरी की क्या होती है, फॉरेन की क्या होती है, बेसिकली टाइप ऑफ की क्या है, टेबल क्या है, स्कीमा क्या है, एसिड प्रॉपर्टीज़ क्या है, मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था। सो ये सब चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। मतलब आपको पता होना चाहिए, चाहे पूछी ना जाए, सर नहीं मैं तो गया था इंटरव्यू देने, मेरे से पूछा ही नहीं। अरे भाई this is for all company, किसी, किसी भी कंपनी में आपसे पूछा जा सकता है। तो ये ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो बहुत फेवरेट होते हैं। वैसे मैं यहाँ पे नेटवर्क को भी लाना चाहता हूँ, बट अभी मैंने देखा है कि कुछ टाइम से नेटवर्क पे इतना ज़्यादा नहीं पूछते आपसे। अगर आप किसी पर्टिकुलर web development के लिए जा रहे हो या फिर आप App development के लिए जा रहे हो। बट हाँ, अगर आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम का थोड़ा बहुत नॉलेज है और अगर आपके पास डीबीएमएस का नॉलेज है तो ये आपको थ्योरी में थोड़ा बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। दूसरी बात ये कि अगर आप किसी भी कंपनी में जाते हो ना इंटरव्यू देने, तो अपना कॉन्फिडेंट ये क्लियरली ये बात इंटरव्यूअर को उस टाइम पे बोल भी सकते हो कि मैं, मेरी फील्ड ये नहीं है, मैं सीएस से बिलोंग नहीं करता, बट मेरा इंटरेस्ट, मेरा पैशन है, उसके बेस पे मैंने सारे प्रोजेक्ट क्रिएट किए हैं। आपका एक अच्छा इंप्रेशन जाएगा, तो वो इतना ज़्यादा उसको, उसके दिमाग में भी ये चीज़ आ जाएगी जब वो आपका इंटरव्यू लेगा कि बंदा सीएस का है नहीं, computer science का है नहीं, उस, उसके बाद भी आगे आया है, उसने प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, लैंग्वेज सीखी है, Web Development में प्रोजेक्ट बनाया है और ये उसका प्रोजेक्ट है, तो वो आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा। तो इसलिए बहुत बार हम सोचते हैं कि बोलूँ ना बोलूँ, यार तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, रिजेक्शन हो जाएगा, अदर अपॉर्चुनिटी आ जाएगी। Guys this is life, opportunities आती हैं जाती हैं, बट उस दौरान आप कितने प्रोएक्टिव हो, कोई बात बोलनी हो तो बोल दो, कोई बात नहीं, ठीक है। तुम्हारा सिलेक्शन या नहीं होगा या हो जाएगा, क्या पता उस चीज़ से आपका सिलेक्शन हो जाए, राइट। सो ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया आपका, डीबीएमएस हो गया, और एक आपके पास programming language की नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। अब जैसे डीबीएमएस और ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, इसका मैंने तुम्हें सोर्स बता दिया है, तुम जीएफजी पे जाके कपल ऑफ क्वेश्चन है, पैंतीस चालीस क्वेश्चन कर लो, काफ़ी है। अब programming language Java, C, C plus plus, इन पे आपका हैंड्स ऑन होना चाहिए, ठीक है। आगे तुमने Web Development में जाना है, App Development में जाना है, उन पे मैंने बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी बना रखी हैं, क्या उसका रोड मैप है, बट अभी उस पर आते हैं। एक लैंग्वेज का मतलब ये है कि तुम्हें पता होना चाहिए कि लैंग्वेज काम कैसे करती है, कैसे लैंग्वेज का यूज़ करके आप किसी एक एप्लीकेशन को डेवलप करते हो। अब वो एप्लीकेशन आप चाहे कंसोल बना लो या विंडो बना लो। अब आपने एक लैंग्वेज सीख लिया तो आपको आइडिया हो गया कि if else क्या है, वाइल लूप क्या है, कैसे स्ट्रक्चर काम करता है, इस तरीके से अगर आप वो कर लेते हो तो उसका बेनिफिट आपको मिलेगा, ठीक है। आगे देखिए मैं आ रहा हूँ अभी डेटा स्ट्रक्चर की बात भी हम कर रहे हैं अभी, don't worry. So data structure algorithm की बात भी आती है। देखो डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम से आपको ये बेनिफिट मिलता है कि आप और ज़्यादा अच्छा लॉजिक लगा सकते हो, आपके दिमाग में बहुत सारे तरीके आ जाते हैं कि मुझे यहाँ पे ये एल्गो यूज़ करना है, यहाँ पे ये एल्गो यूज़ करना है। बट यहाँ पे जो Non-CS वाले स्टूडेंट हैं, घबराने वाली बात नहीं है। देखो यार तुम तो फिर आप कहोगे भैया आप तो ये कह रहे हो कि जो सी एस वाला बच्चा पूरा कर रहा है, हमारे पास तो और भी चीज़ें हैं और भी सब्जेक्ट्स हैं, बट मेरा इंटरेस्ट एक्चुअल में है, मैं करना चाहता हूँ। हमें यहाँ पे लेना है स्मार्ट मूव कि ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, डी बी एम एस हो गया, मेरे को थोड़ा बहुत चीज़ें समझ आ गई हैं, जॉइन लगाना भी आ गया है और टेबल्स का मतलब भी पता है, स्कीमा क्या होता है, ये सब चीज़ें मैं इन टर्म्स के साथ फेमिलियर हो चुका हूँ। अब मुझे एक अच्छे प्रोजेक्ट की ज़रूरत है। बट आप जब कोई प्रोजेक्ट बनाओगे उसका बैक एंड भी होगा, आप जावा यूज़ कर रहे हो या पी एच पी यूज़ कर रहे हो या कोई भी आप बैक एंड पे लैंग्वेज यूज़ कर रहे हो, तो आपको एक लैंग्वेज आपको अच्छे से आनी चाहिए। आपको अगर आएगी उसका बेनिफिट आपको मिलेगा। अब सिंपल सी बात है, तुम यार ये तो है नहीं कि जितना मैं बोल रहा हूँ उतना ही करोगे, राइट। अब तुम एक लैंग्वेज पे काम कर रहे हो, तुम्हें अगर ज़्यादा ही इंटरेस्ट है, यहाँ पे हर इंसान का इंटरेस्ट ऊपर नीचे हो सकता है और जिसका इंटरेस्ट नहीं हो बिल्कुल भी ना आए, फिर आप फंस जाओगे। इसलिए जो कर रहे हो वही करो। किसी को देख के अगर रीस कर रहे हो कि हाँ भाई उसको देख के मुझे आ, देखो यार मेरा हमेशा ही रहता है, किसी को देख के आप सीख लो उससे, थोड़ा टाइम दो अपने आप को। अगर तुम्हें लगता है कि तुम उसमें कुछ कर सकते हो तो आगे आप टाइम कंटिन्यू कर सकते हो, अदरवाइज अपना टाइम वेस्ट मत करो। बहुत बार ऐसा लाइफ में होता है कि हम सामने वाले को देख के लगता है कि यार ये चीज़ मैं शुरू कर देता हूँ, बट फिर हो ही नहीं रही है, तो वो चीज़ नहीं करनी है। तो जब मैं लैंग्वेज की बात करता हूँ, जैसे जावा की बात करते हैं, ठीक है, जावा का ही बंदा हूँ मैं, तो जावा में क्या है कि आपको बेसिक फंडामेंटल सारा आ गया, ऊप्स कॉन्सेप्ट आ गए। ऊप्स कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा पूछे जाता है अगर आप फ्रेशर इंटरव्यू देने जा रहे हो तो, तो आपको ऊप्स कॉन्सेप्ट आते हैं। अब आता है कलेक्शन, ठीक है, अब कुछ डेटा स्ट्रक्चर हमारे पास है, एरे लिस्ट है, लिंक लिस्ट है, क्यू है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि इन पे आप बहुत ज़्यादा हाई फाई हो, एटलीस्ट इनका सिंटेक्स के साथ फैमिलियर होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पे मुझे एरे लिस्ट यूज़ करना है, लिंक लिस्ट यूज़ करना है, वो तो यार ऐसा है कि जितना प्रैक्टिस करोगे उस, उस हिसाब से आपको आएगा। बट अगर लैंग्वेज सीखने की बात करते हैं तो इतना आपको आना चाहिए कि क्या सिंटेक्स है, इतना अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है। अब, अब नेक्स्ट जो बात आती है कि सर लैंग्वेज भी सीख लिया मैंने और ऑपरेटिंग सिस्टम भी सीख लिया, डीबीएमएस भी सीख लिया, अब बात करते हैं अब मुझे वेब में जाना है, ऐप में जाना है, App Development में जाना है, तो आपके पास एंड्रॉयड है, ठीक है, और आज के टाइम पे तो इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजीज आ गई हैं, जैसे रिएक्ट नेटिव है। अब इन सब पे मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि मैंने इन पे एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है App Development और Web Development में, लिंक दे दूंगा, देख लेना। सो, अब तुमने क्या करना है, एक प्रोजेक्ट बनाना है। देखो तुम एक बात ध्यान रखना, कंपटीशन तो तुम्हारा है ही जो computer science वाले स्टूडेंट है, ठीक है, बट तुम अगर एक सही डायरेक्शन में चल रहे हो, मैं ये नहीं कह रहा तुम्हें अपने सब्जेक्ट जो तुम्हारे ऑलरेडी चल रहे हैं, जो अदर सब्जेक्ट हैं, उन पे इम्पैक्ट हो, ऐसा मैं नहीं कह रहा। ये तुम साइड बाय साइड कर रहे हो, तैयार कर रहे हो, क्योंकि तुम्हारे कॉलेज में ये है कि अगर कंपनी आ रही है सीएस के लिए तो वो Non-CS वाले बच्चों को बिठा लेगी, ठीक है, और जिनके पास कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं, थोड़े बहुत सी लैंग्वेज हो गया, not like उनकी तरह, बट थोड़े बहुत सब्जेक्ट्स होते हैं, बट तुमने कुछ एक्स्ट्रा अपने सैटरडे संडे लगा के आने वाले टाइम को अच्छा करने के लिए तुमने क्या किया, एक प्रोजेक्ट बना लिया है। बैक एंड में तुमने जावा यूज़ किया, फ्रंट एंड पे C S S, H T M L, JavaScript, ये सब तुमने चीज़ें यूज़ करके एक प्रोजेक्ट बना लिया है, ठीक है। जैसे कि तुमने एक इंस्टाग्राम क्लोन बना लिया, फॉर एग्जांपल यूट्यूब क्लोन बना लिया, ठीक है, कि तुम्हारी वेबसाइट पे क्या है, वीडियो अपलोड हो सकती है, इस तरह की फंक्शनैलिटी तुमने कर दी है। लॉगिन करना चाहे तो जीमेल से लॉगिन कर सकता है, फेसबुक से लॉगिन कर सकता है। अब ये सारा के सारा कंटेंट यूट्यूब पे है, आप वहाँ से ही पढ़ सकते हो। आज के टाइम पे गाइस एक चीज़ ध्यान रखिए, इंटरनेट ऐसा एक माध्यम है, आपको यूज़ करना आना चाहिए, सब कुछ अवेलेबल है, बने बनाए लॉजिक्स मिल जाते हैं, बट इट्स ऑल डिपेंड कि तुम्हें यूज़ करना, क्योंकि सर्च करना भी एक आर्ट है, सबको नहीं आता, टाइम टाइम के हिसाब से आता है। तो अगर तुम्हारा एक प्रोजेक्ट तैयार है, तुम जाते हो इंटरव्यू देने, ठीक है। यहाँ पे ना एक प्रॉब्लम मैंने और देखी है कि जैसे कॉलेजेस होते हैं हमारे tier one, tier two, tier three, अब जो टायर थ्री में आते हैं वहाँ तो प्लेसमेंट होती ही नहीं है, या फिर कुछ कुछ कॉलेज में होती है, फिर आपको कहाँ डिपेंडेंट रहना होता है, ऑफ कैंपस। ये भी बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम है, इस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। अब मैं एक सिनेरियो क्रिएट करता हूँ, सर टायर थ्री कॉलेज में हूँ, कॉलेज में प्लेसमेंट भी नहीं है, मैं सीएस का भी नहीं हूँ, मेरा इंटरेस्ट भी सीएस में है, हर जगह से लगी पड़ी है, अब क्या करूँ? ऐसी वाली सिचुएशंस भी आती हैं, ठीक है। बट ये है कि आपको सॉर्टेड रहना है, आपको क्लियर होना चाहिए कि मेरे, मेरे पास, मैं सीएस का नहीं हूँ, ठीक है, मैं बीकॉम कर रहा हूँ या मैं कोई अदर कोर्स कर रहा हूँ, बट यूट्यूब पे इतना ज़्यादा मैंने देख लिया है कि मुझे पता है कि मुझे क्या करना है, ठीक है? क्योंकि जब तक तुम किसी को नहीं सुनोगे, किसी एक्सपीरियंस बंदे को नहीं सुनोगे, तुम सोच नहीं पाओगे कैसे खुद से थॉट्स बनाओगे। किसी को सुन के ही आप एक्स्ट्रा एड ऑन करके अच्छा यार ये ऐसे है, आई थिंक मेरे लिए बेस्ट हो सकता है। तो फॉर एग्जांपल तुमने एक, जितनी मैंने बातें करी, तुमने सारे सब्जेक्ट्स पढ़ लिए, उसके बाद एक लैंग्वेज भी सीख लिया, एक प्रोजेक्ट भी बना लिया, तो यार अगर तुमने इतना कर लिया है तो तुम आ गए हो, सी एस में तुम आ चुके हो, आई टी फील्ड में तुम आ चुके हो। अब बस तुम्हें एक अच्छा इंटरव्यू crack करना है। अब इंटरव्यू crack करने के लिए हर कंपनी के अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं, उसके हिसाब से तुम्हें फिर तैयारी अपनी करनी पड़ेगी। अब तुम लैंग्वेज भी सीख चुके हो, फ्रंट एंड में भी थोड़ा तुम्हारा हैंड्स ऑन है और तुम्हारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। अब ऐसा तो है नहीं 420 तो हो नहीं सारे के सारे कि कॉलेज में तुमने कुछ पढ़ा ही नहीं है, वहाँ पे सब्जेक्ट्स तो पढ़े होंगे, ठीक है, तो उसका बेनिफिट तुम्हें मिलेगा, ऐसा नहीं कि नहीं मिलेगा, बट अपना माइंड क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। मुझे थॉट्स क्लियर होने बहुत ज़रूरी है। सामने वाला क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है डजेंट मैटर। अच्छी बात आ रही है तुम्हारे लिए यूजफुल है तो सीख लो, और मीनिंगफुल नहीं है, डीमोटिवेट कर रहा है तो साइड हट जाओ। ऐसी लाइफ में बहुत ज़्यादा चीज़ें आती हैं, लोग आपको ज्ञान देंगे कि ये है वो है, मत कर, बट अगर तुम्हें लगता है कि तुम कर सकते हो तो तुम्हें करना है। ये नहीं सोचना कि यार नहीं मैं नहीं कर पाऊँगा। अगर तुम्हें एक्चुअल में तुम्हारा इंटरेस्ट है, तुम्हें सी एस में आना है तो ठीक है, चाहे तुम बी कॉम हो, कुछ कुछ कंपनी में तो डिग्री मांगते ही नहीं है यार, आपके स्किल के बेस पे ही सिलेक्शन हो जाता है। तो अगर तुम्हारे पास, तुम अगर स्किलफुल हो, तुम्हें अच्छे से नॉलेज है लैंग्वेजेस की, और बैक एंड में अगर आपको जाना है या फ्रंट एंड में जाना है, इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। तो जितने भी इस टॉपिक से रिलेटेड जितनी यूजफुल वीडियोज़ होंगी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सारी देख लेना। जो तुम्हें फ्रंट एंड में जाना हो या बैक एंड में जाना हो, App Development में जाना हो, फुल स्टैक डेवलपर, इन सब की वीडियोज़ के लिंक मैं दे दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को वाइंड अप करते हैं। बस इतनी बात बोलना चाहूँगा, जितने भी Non-CS वाले स्टूडेंट हैं जो computer science से बिलोंग नहीं करते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम, DBMS, एक लैंग्वेज, programming language और एक प्रोजेक्ट, चाहे वो App Development में हो web development में हो, इतना करके तुम्हें रखना है। बाकी हर कंपनी का ना एक क्राइटेरिया होता है, GFG पे, गीक्स फॉर गीक पे, उस जो भी कंपनी आपके कॉलेज में आ रही है या फिर आप बाहर ट्राई कर रहे हो, उनके क्वेश्चंस गिवन है कि वो क्या पूछते हैं, उसके हिसाब से आपको अपनी तैयारी करनी है। बस इतना कर लोगे तो यार चाहे तुम CS वाला बच्चा भी होगा ना, चाहे वो है CS में, तुम उससे बहुत ऊपर हो अगर तुम इस हिसाब से अपना स्टेप्स, अगर अपनी प्लानिंग कर रहे हो तो, ठीक है। सो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जितनी मैंने बातें कही आपको ये यूज़फुल रही होंगी। बाकी कोई डाउट हो, कोई और टॉपिक पे वीडियो चाहते हो मेरे से, तो कमेंट सेक्शन में लिख देना, मेरे लिए थोड़ा ईजी रहेगा नेक्स्ट टाइम वीडियो बनाना, वरना मैं सोचता रहता हूँ कि इस पे वीडियो बनाऊँ या ना बनाऊँ। तो तुम ही लिख देना, जो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करते हो यहीं कमेंट कर दिया करो वीडियो में, मैं पढ़ूंगा और उसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ अपने मोबाइल में, फिर मुझे ध्यान रहता है, फिर मैं वीडियो बना देता हूँ उस पर, ठीक है, बेस्ट ऑफ माई नॉलेज। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। कोई डाउट हो, कुछ भी हो, लिख देना कमेंट सेक्शन के अंदर, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना गाइस, क्योंकि ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि लोगों को पता नहीं होता। और मैं ये चाहता हूँ, मैं ये इसलिए कंटेंट बनाता हूँ ताकि ये इन्फॉर्मेशन हर किसी के पास जा पाए और सही तरीके से प्रोसीड कर पाए, और ऐसा नहीं कि मोटिवेशन के साथ, क्योंकि मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है।
आप कोई भी काम करोगे, अब जैसे मैंने कहा कि मेरे लिए सोर्स ऑफ Motivation क्या है, अगर आप वीडियो को लाइक करोगे, अगर आप वीडियो को लाइक करते हो मुझे Motivation मिलती है ताकि मैं नेक्स्ट टाइम और एनर्जी के साथ अच्छा कंटेंट बना पाऊँ। तो किसी भी काम को करने के लिए Motivation चाहिए होती है। सो, जैसे इस वीडियो के माध्यम से बात करें तो मेरे लिए Motivation आप लाइक करोगे वो है, राइट। तो इसी तरीके से अगर आपको उस चीज़ में प्रोसीड करना है तो सही चीज़ों का जाना बहुत जरूरी है माइंड के अंदर, ठीक है। नहीं जाएंगे तो आप सोच ही नहीं पाओगे, आप कर ही नहीं पाओगे, ठीक है। Thank you so much guys for watching this video. मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी अगर आपको हमारे चैनल की वेब होस्टिंग चाहिए हो तो डिस्क्रिप्शन में एवरीथिंग इज गिवन, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। बाकी मिलता हूँ बहुत ही जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then ध्यान रखिए अपना। बाकी वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, अगर यहाँ तक आ गए हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और अपना इंपॉर्टेंट कमेंट जरूर करना आपको वीडियो कैसा लगा। मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then ध्यान रखिए अपना।